तो वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Oppo F21 Pro 5G smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ दस से ज़्यादा आपको tips and tricks hidden features बताऊंगा अपने स्मार्टफोन को इंटरेस्टिंग और औसम कमाल धमाल तरीके से यूज़ करने के लिए। आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर रख लेना। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए थ्री फिंगर को नीचे लेकर आना है दोस्तों, स्क्रीनशॉट लग जाएगा। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाएगा। दोस्तों अगर आप इस फोन में लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, एग्जाम्पल ऊपर से लेकर नीचे तक आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, थ्री फिंगर को नीचे लेकर आकर स्क्रीनशॉट लेंगे। यहाँ पर स्क्रॉल बार जो लिखा आपको दिखता होगा इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कहाँ तक चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट, आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ तक चाहिए तो यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। हम यहाँ पर रेड पर क्लिक करेंगे, ये स्क्रीनशॉट गैलरी में सेव हो जाता है। दूसरे फीचर की बात करने के लिए आप इस फोन में दो दो एप्लीकेशंस को एक ही फोन में और एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाना है तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। यहाँ पर आप दूसरा कोई भी एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन करके यूज़ कर सकते हैं और ऊपर वाला एप्लीकेशन आप बड़ा करना चाहे नीचे वाला छोटा ये भी कर सकते हैं, नहीं तो आप ऊपर वाला छोटा करना चाहते हैं ऊपर वाला बड़ा, मतलब ऊपर वाला छोटा नीचे वाला बड़ा ये कर सकते हैं। और आप इस पर क्लिक करके ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर, आप यहाँ पर ये भी इस तरह से कर सकते हैं। इस तरह से इसको नीचे छोड़ेंगे चला जाता है। तीसरे फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग में और आपके यहाँ पर इस तरह से नीचे आना है। यहाँ पर आपको दिखता होगा सिस्टम सेटिंग्स, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर असिस्टिव बेल, आप यहाँ पर इसको यहाँ से इस सेटिंग में आकर इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक आइकन निकल कर आता है। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये बैक बटन है। इसी वापस इसी असिस्टिव बेल में आकर टैप मेनू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इतने फीचर्स निकल कर आते हैं। ये क्या है, यहाँ पर ये रहा दोस्तों बैक बटन और इसके अलावा यहाँ पर यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट बटन रहा। इसके अलावा यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये मेनू बटन रहा। इसके अलावा यहाँ पर यह लॉक कर सकते हैं यहाँ से आप अपने फ़ोन को। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक और बटन मिलता है, यहाँ पर ये रहा, बता देता हूँ यहाँ पर मैं, ये रहा होम बटन। इतने फीचर्स आपको मिलते हैं। चौथे फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है नोटिफिकेशन पैनल में। आप वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं इस फोन में, ताकि अपनी वाईफाई का इंटरनेट आप हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके, आ, अपने वाईफाई का पासवर्ड बिना उस फोन में डाले। अच्छी बात है ना, और ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिलता है, यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों, यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पांचवें फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग में। आपके यहाँ पर आना है, अभी ये जो सेटिंग दिख रही है ना, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, यहाँ से आप इसको ऑन करेंगे। डिस्प्ले ऑप्शंस में आकर आपको यहाँ पर ऑल डे करके सेव कर लेना है। जैसे हम लॉक करते हैं फोन को तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले कुछ इस तरह से शो हो जाता है, ये ऑन रहता है हमेशा, ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसी सेम सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों और आप वॉलपेपर्स रख सकते हैं, यहाँ पर स्टेटिक वॉलपेपर्स मिलते हैं और नीचे लाइव वॉलपेपर्स मिलते हैं यहाँ पर आपको। और इसके अलावा यहाँ पर आप एल्बम पर क्लिक करके गैलरी में आ सकते हैं, अपने गैलरी का खुद का फोटो रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको थीम्स मिलते हैं, आप डाउनलोड करके रखें तो आपने नहीं डाउनलोड किया तो डाउनलोड करके रख सकते हैं। आप अपने पूरे फ़ोन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मतलब स्टाइलिश में आप अच्छे अच्छे थीम्स वगैरह डाउनलोड करके रख सकते हैं अपनी स्मार्टफोन को और भी खूबसूरत करने के लिए। इसके अलावा पर इस सेटिंग में यहाँ पर आइकन्स, मतलब जो ऐप ये एप्लीकेशन है ना, वो एप्लीकेशन के स्टाइल कैसे आना चाहिए यहाँ पर आप रख सकते हैं। कस्टम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी आपको कुछ स्टाइल्स मिलते हैं एप्लीकेशन के, जो आपको स्टाइल अच्छा लगता है उसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। बैक आने के बाद क्विक सेटिंग में आपको आने के बाद यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल में जो आइकन्स हैं इसके स्टाइल को आप यहाँ पर रख सकते हैं चेंज करके। यहाँ पर जो आपको आइकन का स्टाइल अच्छा लगता है उसको यहाँ पर आप रख लेना। बैक आने के बाद यहाँ पर कलर्स, मतलब यहाँ पर हम कोई भी फीचर को ऑन करते हैं तो यहाँ पर अभी ये दिख रहा है ग्रीन कलर दिख रहा है ना, यहाँ पर हम करेंगे इसका कलर चेंज कर सकते हैं। ये देख लीजिए यहाँ पर अभी कलर इस तरह से हो चुका है। कस्टम पर आप क्लिक करके अपने मनपसंद का कलर आप यहाँ पर अपने हिसाब से रख सकते हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। कोई भी फीचर को हम ऑन करें तो वही कलर वो दिखता है, ये देख लीजिए। और मैं तो डिफॉल्ट ही कर लेना चाहता हूँ। चलिए बैक आता हूँ, आपके यहाँ पर दिखता है फिंगरप्रिंट एनिमेशन। आपको इस सेटिंग में आकर फिंगरप्रिंट एनिमेशन रख लेना है। आप अनलॉक करते हैं फ़ोन को तो यहाँ पर एक एनिमेशन आता है, देख लीजिए। यहाँ पर आपको एनिमेशन कैसा आना चाहिए यहाँ पर आप रख सकते हैं। मुझे ये अच्छा लगता है तो यहाँ पर मैं इसको अप्लाई कर लिया, तो अनलॉक करते वक्त वही एनिमेशन आता है, ये देख लीजिए दोस्तों। एक स्टेप बैक आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है ब्रीदिंग लाइट। आप इस सेटिंग में आकर ब्रीदिंग लाइट को ऑन कर सकते हैं। ये क्या है, जैसे आपने देखा होगा दोस्तों यहाँ पर ये फ्लैश लाइट ऑन ही है क्या, तो यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों यहाँ पर ब्रीदिंग लाइट। ये दोनों कैमरा है ना, इन दोनों के कैमरा के अराउंड आपको यहाँ पर लाइट मिलता है। चार्जिंग लगाने के बाद भी, भी वो चालू होता है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मैं चार्जिंग को कनेक्ट करता हूँ। चार्जिंग को कनेक्ट करने के बाद आ, वो ब्रीदिंग लाइट लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देख लीजिए आपके यहाँ पर लगा हुआ दिख रहा हो ना, थोड़ा यहाँ पर मैं कम कर लेता हूँ इसका, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये देख लीजिए ब्रीदिंग लाइट। और किस किस वक्त ऑन होना चाहिए यहाँ पर ये देख लीजिए। सबसे पहले इसको ऑन कर लेना और यहाँ पर फ्रॉम यहाँ पर ज़ीरो कर लेना आपको। जब भी आप कनेक्ट करेंगे चार्जिंग को तो वो लगेगा दोस्तों ब्रीदिंग लाइट। उसके बाद यहाँ पर ऑलवेज ऑन will charging, मतलब इसको ऑन करेंगे तो अब चार्जिंग लगाने के बाद भी वो ब्रीदिंग लाइट लगेगा। और उसके बाद यहाँ पर है quickly blink for incoming calls, आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल आता है तो भी वो ब्रीदिंग लाइट लगेगा। उसके बाद यहाँ पर स्लोली ब्लिंक फॉर नोटिफिकेशंस, इसको ऑन करेंगे तो आपको नोटिफिकेशंस आने के बाद भी वो ब्रीदिंग लाइट लगेगा दोस्तों। यहाँ पर कौन सी ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद वो ब्रीदिंग लाइट लगना चाहिए, आप इस पर क्लिक करके उन एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं। यहाँ पर वो एप्लीकेशन को आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया तो उन एप्लीकेशन से आपको नोटिफिकेशन आता है तो ब्रीदिंग लाइट लगता है। छठे फीचर की बात करते हैं। यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पर इस तरह से आना है, मोड में आना है आपको। आने के बाद यहाँ पर होम स्क्रीन मोड, यहाँ से आप करेंगे स्टैंडर्ड मोड करके अप्लाई हो जाएंगे, स्विच हो जाएंगे स्टैंडर्ड मोड में। तो सारे एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर इस तरह से होम स्क्रीन पर ही मिलते हैं। इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद नहीं आते एप्लीकेशंस। वापस से लॉन्ग टैप करके होम स्क्रीन पर इस तरह से स्लाइड करके मोड में आकर यहाँ पर इसी होम स्क्रीन मोड में आकर यहाँ पर मैं कर लेता हूँ ड्राइवर मोड करके यहाँ पर अप्लाई कर लेता हूँ, स्विच हो जाता हूँ ड्राइवर मोड में। तो अभी इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं।
साथ ही फीचर की बात करने के लिए वापस हम लॉन्ग टैप करते हैं होम स्क्रीन पर। यहाँ पर इस तरह स्लाइड करने के बाद यहाँ पर आना है मोर में और आना है इस तरह से नीचे swipe down on home screen. इस सेटिंग में आकर यहाँ पर कर लेना आपको नोटिफिकेशन टावर। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आएगा। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ये कमाल की बात है ना ये भी। और आंटी फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में आते हैं और आपके यहाँ पर आना है अभी नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार, इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं, बैटरी परसेंटेज आपकी नहीं दिख रही है तो। नाइन फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में आते हैं, आपके यहाँ पर आना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, इस सेटिंग में लाइट मोड है, आपको कर लेना है डार्क मोड। आप डार्क मोड करेंगे तो पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा दोस्तों स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। दसवें फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में आते हैं, इसी notification and status bar setting में आएंगे। यहाँ पर रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, आप इसको ऑन करेंगे तो आप इंटरनेट, इंटरनेट यूज करें तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। इलेवन फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में आते हैं और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर आपको आना है अभी प्राइवेसी सेटिंग में। प्राइवेसी सेटिंग में आकर यहाँ पर ऐप लॉक सेट करके रखते हैं। आप ऐप लॉक सेट करके रखना चाहे तो उसके बाद यहाँ पर हाइड ऐप्स, मतलब हाइड ऐप सेट करके रखना चाहे तो आप हाइड ऐप्स को भी सेट करके रख सकते हैं दोस्तों। यहाँ से ट्वेल्व फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग में और आना है इस तरह से नीचे। यहाँ पर आपको और आना है, यहाँ पर स्पेशल फीचर आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर क्विक लॉन्च आप इस सेटिंग में आकर इसको ऑन कर सकते हैं। एडिट पर क्लिक करके आप यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक करके अपने मनपसंद के पांच एप्लीकेशन आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। मैं एग्जाम्पल आपको बताने के लिए पांच कर लिया स्पीड से। अब मान लो आप लॉक करें, फोन को लॉक किए हैं, उन पांच एप्लीकेशन में से आपको कोई भी एक एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट से अनलॉक करना, लेकिन उंगली हटाना नहीं है। उंगली आप नहीं हटाएंगे तो पांचों एप्लीकेशन निकल कर आएंगे। कौन सी ऐप को यूज़ करना है उस ऐप के ऊपर छोड़ देना है उंगली। यहाँ पर ये इस तरह से ओपन हो जाता है। अगर आप इस स्मार्टफोन के top sixty plus tips and tricks hidden features देखना चाहते हैं और उसी वीडियो में यहाँ पर जो पंच होल में लाइटिंग है ना, कैमरा के पास जो दिख रहा है आपको लाइटिंग, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे भी मिल रही है और यहाँ पर क्लिक करके देख लीजिए, यहाँ पर भी आप।